Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग जनरल इंग्लिश देखेंगे। देखिए, इंग्लिश से भी आपके ट्वेंटी क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। अगर आपको A B V M U Atal Bihari Vajpayee medical university जो आपका बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराने वाली है, दो हज़ार ये कौन सा बैच रहेगा, दो हज़ार चौबीस बैच रहेगा। देखिए, दो हज़ार चौबीस में अगर आपको बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हैं या आप कहीं पर भी देने जा रहे हैं जहां पे आपको इंग्लिश पूछी जाएगी, जैसे एम्स हो गया, Rajasthan R U H S हो गया, वहाँ तो जीके ही पूछा जाएगा। आपका एम्स हो गया, एम्स में भी जीके पूछा जाएगा। तो ऐसे जहाँ पे इंग्लिश पूछे जाएंगे, जैसे अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी जो यूपी में है, आपके इंग्लिश से बीस क्वेश्चन आपके आएंगे। तो ये बीस क्वेश्चन एकदम सिंपल क्वेश्चन होते हैं भाई, एकदम बेस क्वेश्चन। अगर आप बेसिक इंग्लिश एकदम पढ़ लिए, थोड़ी सी इंग्लिश आपको नॉलेज हो गया कि क्वेश्चन कौन कौन से आते हैं, तो आप बीस में से ये समझिए कि ये फिफ्टीन प्लस क्वेश्चन आप एकदम सही कर सकते हैं जीके में। तो देखिए, ये सब नंबर गेन करने के लिए, देखिए अगर आप बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हैं, अटल बिहारी वाजपेयी ये यूपी का एंट्रेंस एग्जाम जो गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज के लिए है, तो उसमें आपको वन थर्टी क्वेश्चन आपको एकदम राइट करना है, सही करना है गवर्नमेंट कॉलेज के लिए। तो वन थर्टी नंबर सही करने के लिए देखिए आपको फिजिक्स से चालीस क्वेश्चन आएगा, केमिस्ट्री से भी और बायोलॉजी से और नर्सिंग एप्टीट्यूड से, इतने से चालीस चालीस क्वेश्चन आएंगे। और आपका जीके हो गया प्लस इंग्लिश हो गया, यहाँ से आपके चालीस क्वेश्चन आएंगे, जीके से ट्वेंटी क्वेश्चन और इंग्लिश से तो चालीस क्वेश्चन। आपको physics, chemistry, biology and nursing aptitude, ये ये समझिए कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी एकदम अच्छे से पढ़ना चाहिए और उसके साथ साथ में nursing aptitude and G K and English, ये जो आपके चालीस question nursing aptitude, biology and nursing से रिलेटेड क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं ना, ये चालीस क्वेश्चन आप इतना अच्छा करें ना कि आप अच्छे नंबर गेन पाएँ। अब इस ये यहाँ चालीस बीस चालीस चालीस कितना हो जाएगा, अस्सी नंबर हो जाएगा। यहाँ चालीस क्वेश्चन आपके नर्सिंग एप्टीट्यूड और जीके एंड इंग्लिश से अस्सी क्वेश्चन। अब अस्सी क्वेश्चन में आप इतना अच्छे कर देना, आप ये समझिए कि एकदम सत्तर सत्तर क्वेश्चन का टारगेट आप यहाँ लेके चलें, नर्सिंग एप्टीट्यूड और जीके मिला के सत्तर क्वेश्चन आपका टारगेट होना चाहिए। सत्तर क्वेश्चन यहाँ से आ जाएंगे। फिर बचेगा आपका कितना, यहाँ पे बचेगा चालीस दूना अस्सी और अस्सी एक सौ बीस यहाँ पे बचेगा। एक सौ बीस नंबर में आप अगर ये मान के चलिए, यहाँ पे अगर आप बायोलॉजी में चालीस पैंतीस तीन तिया नब्बे, अगर आप इतना भी सही कर दिए ना, नब्बे नंबर भी सही कर दिए, एक सौ बीस में अस्सी नंबर भी सही कर दिए ना, तो आठ दूना सोलह, ये समझिए कि आठ दूना एक सौ पचास नंबर आपका हो जाएगा। तो यही टारगेट लेके चलिए। और चलिए इंग्लिश इतना बेस्ट समझा देते हैं, काफ़ी स्टूडेंट कह रहे हैं इंग्लिश सर कैसे हो पाएगा। इंग्लिश इतने अच्छे हो जाएंगे ना कि इतने अच्छे कोई सब्जेक्ट आपका होगा नहीं, लेकिन आप चैनल को फॉलो करें ना, आप चैनल पर जाएँ, जो चीज़ें बोली जाती हैं उतनी चीज़ें करिए। कोई भी चीज़, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी हो गई, फिर उसके बाद नर्सिंग एप्टीट्यूड हो गया आपके, फिर जीके हो गया, जीके प्लस इंग्लिश हो गया, कोई भी क्वेश्चन आपको गलत करना ही नहीं है एंट्रेंस एग्जाम में। दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, कुछ क्वेश्चन तो मान लीजिए सिली मिस्टेक हो ही जाते हैं, छोटी छोटी गलतियां तो हो ही जाती हैं, तो बीस तीस क्वेश्चन आप गलत करिए, कोई रोक रहा है दो सौ में से आप चालीस क्वेश्चन गलत करिए ना, कोई दिक्कत नहीं है। चालीस क्वेश्चन आप सिली मिस्टेक करिए, कुछ क्वेश्चन आएंगे नहीं वो छोड़िए, लेकिन एक सौ साठ क्वेश्चन तो सही ही करिए ना। एक सौ साठ क्वेश्चन यार physics, chemistry, biology, nursing aptitude, G K, English जाइए चैनल पर वीडियो करिए, नहीं सही होता है यार एकदम। काफ़ी स्टूडेंट पूछते हैं क्या वीडियो देखने से सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं, मैं तो कभी नहीं कहूँगा वीडियो देखने से सिलेक्शन होगा। वीडियो आप, मैं ये कहूँगा कि एक दो सौ क्वेश्चन में एक सौ सत्तर क्वेश्चन वीडियो से मिलेंगे, मैं ये चीज़ कहूँगा। अब आप कितने अच्छे से पढ़ते हैं, नहीं पढ़ते हैं, घूमते हैं, टहलते हैं, क्या करते हैं, ये चीज़ मैं नहीं जानता, ये आप जानिए और आप पढ़ाई करिए अपने ऊपर। तो आप अच्छे से अगर पढ़ेंगे तो हाँ एक सौ सत्तर प्लस क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो चलिए देख देखेंगे इंग्लिश थोड़ा सा देखते हैं। और इंग्लिश देखिए, इंग्लिश में बेसिक मैं जितना भी बेसिक है सब करा ही देंगे, क्योंकि इस समय मैं भी इंग्लिश पढ़ ही रहा हूँ। मैं अपने खुद के एंट्रेंस एग्जाम के लिए, मुझे भी अभी नर्सिंग ऑफिसर के लिए एंट्रेंस देना है। जैसे अभी लखनऊ का देखिए कैंसर हॉस्पिटल का निकला है, कल्याण सिंह नर्सिंग ऑफिसर का, फिर उसके बाद डी एस एस बी apply किया हूँ। फिर उसके बाद अगर बात करेंगे तो अभी यू पी यू एम एस आने वाला है, रेलवे आने वाली है, ई एस I C आने वाला, तो काफ़ी, तो वहाँ पे इंग्लिश पूछे जाते हैं, तो मैं खुद पढ़ रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे देखिए कुछ हम लोग पहले एकदम बेसिक चीज़ें नाउन पढ़ेंगे। नाउन क्या होता है? नाउन हो गया, प्रोनाउन हो गया, एडजेक्टिव हो गया, डायरेक्ट हो गया, इनडायरेक्ट हो गया, यहाँ सबसे क्वेश्चन आते हैं। तो थोड़े थोड़े करके तो देखेंगे ना, अब एक वीडियो में तो सब कुछ हो नहीं पाएगा। तो चलिए नाउन देखिए, अब यहाँ से शुरू करते हैं नाउन। अब नाउन क्या है? नाउन देखिए, ये noun is the name of person. Noun एक किसी पर्सन का नाम हो सकता है, किसी कोई प्लेस हो सकता है, या कोई थिंग्स, कोई वस्तुएं हो सकती हैं, या फिर कोई क्वालिटी हो सकता है, या फिर कोई कंडीशन हो सकता है, या फिर कोई एक्शन हो सकता है। तो किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु, गुण, दशा और कार्यलाप के नाम को, कार्यकलाप के नाम को नाउन कहा, नाउन कहते हैं। तो नाउन क्या हो गया? नाउन भाई क्या चीज़ हो सकता है? नाउन एक पर्सन भी हो सकता है, एक आदमी हो सकता है, एक कोई स्थान हो सकता है, कोई एक वस्तु हो सकती है, कोई एक क्वालिटी, कंडीशन, एक्शन, तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं। तो नाउन आप समझ गए होंगे नाउन क्या। अभी जब एग्जाम्पल समझेंगे ना तो सब चीज़ें समझ जाएंगे। देखिए जैसे यहाँ पे दिया गया है, कुछ एग्जाम्पल दिए गए, जैसे एक पर्सन है, पर्सन क्या है? एक नाउन है। पर्सन देखिए एक पर्सन है, पर्सन कौन सा है? मुकेश है, तो वो मुकेश क्या है? एक नाउन है। प्लेस की बात करेंगे, यहाँ देखिए प्लेस है, प्लेस में हो गया, जैसे यहाँ देखिए प्लेस में पटना हो गया। पटना क्या है? पटना एक जगह है, एक प्लेस है, एक स्थान है। अब देखिए थिंग्स, कोई वस्तु, जैसे देखिए जैसे पेन, पेन और पेपर, कॉपी, ये सब क्या है? कोई थिंग्स वस्तु है। मोबाइल हो गया, काफ़ी चीज़ें हो गई जो आपके सराउंड्स में दिखेंगी, वो सभी थिंग्स वस्तुएं ही हैं। तो पेन एक कलम क्या है, ये एक नाउन है। नेक्स्ट में देखिए quality, quality means honesty, honesty means ईमानदारी। ये आपकी क्वालिटी है कि आपकी, यही तो आपकी क्वालिटी और हॉनेस्टी है कि आप कितने ईमानदारी से पढ़ते हैं, आठ दस घंटे पढ़ रहे हैं कि नहीं डेली के डेली, चौबीस घंटे में से कि घूम रहे हैं टहल रहे हैं, बस सोच रहे हैं एक सौ सत्तर क्वेश्चन टारगेट बनाए हुए हैं कि एक सौ सत्तर क्वेश्चन दो सौ क्वेश्चन में अटल बिहारी वाजपेयी में दो एक सौ सत्तर क्वेश्चन टारगेट बनाएंगे और एक सौ सत्तर क्वेश्चन सही करेंगे। आते आते कम से कम तो एक सौ तीस क्वेश्चन तो हो ही जाएगा अगर एक सौ अस्सी सत्तर के टारगेट चलेंगे। लेकिन पढ़ाई नहीं कर रहे हैं एक सौ सत्तर और अस्सी के टक्कर वाली, एक सौ सत्तर और अस्सी के टक्कर वाली पढ़ाई अगर करनी है तो दिनों रात लगना शुरू कर दीजिए। कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करिए, चैनल पे कोई भी क्वेश्चन ना आए उसको बार बार रिवाइज करिए, तो तब एक सौ सत्तर और एक सौ अस्सी का टारगेट होगा। ये हम डरा नहीं रहे हैं, एकदम हॉनेस्टी बोल रहे हैं। हॉनेस्टी क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि जो अलग अलग सिटी में ना, अलग अलग शहरों में जाके स्टूडेंट नीट की तैयारी कर रहे हैं, दो दो तीन तीन चार चार साल से नीट की तैयारी कर रहे हैं, उनमें उनका एम बी बी एस में सिलेक्शन नहीं हो रहा है, वो मूव कर जाते हैं, लास्ट में फॉर्म अप्लाई कर देते हैं बीएससी नर्सिंग, क्योंकि बीएससी नर्सिंग इस समय टॉप क्रेज में चल रहा है, गवर्नमेंट जॉब तुरंत मिल रहे हैं, तो बीएससी नर्सिंग और नीट वाले स्टूडेंट तुरंत आ जाते हैं। जो तीन तीन साल तैयारी किए रहते हैं उनको सिर्फ नर्सिंग एप्टीट्यूड, थोड़ा सा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, तो नीट वाले स्टूडेंट का धुआंधार होता ही है, स्ट्रांग होता है, बट उनको आके नर्सिंग एप्टीट्यूड, जी के और इंग्लिश कर लेना पड़ता है। एक महीने में उनका सब ये सब चीज़ें कवर हो जाती हैं और वो एक सौ पचास एक सौ साठ एकदम तुरंत सही कर देते हैं। एक सौ चालीस हो गया, एक सौ पचास हो गया, एक सौ साठ उनके नंबर सही हो जाते हैं। तो उनसे आपको फाइट करना है तो आप एकदम ज़ोरदार तैयारी करना शुरू कर दीजिए। तो देखिए हॉनेस्टी हो गया। कंडीशन, कंडीशन क्या हो गई? कंडीशन इलनेस मतलब बीमारी हो गया कि हेल्थ आपका सही है कि नहीं सही है। एक्शन कोई हो गया, एक्शन क्या, एक्शन मतलब मूवमेंट, गति, चाल, ये सब चीज़ें क्या है, ये नाउन है। तो ये इतने चीज़ें नाउन हो गए, जो चीज़ें मैंने सभी बता दिए हैं अच्छे से आप समझ गए होंगे। अभी जब एग्जाम्पल करेंगे तो और चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ देखिए नाउन, नाउन मीन्स क्या होती है, संज्ञा होती है। नाउन मीन्स क्या होता है, संज्ञा होती है। ये भी आप तो संज्ञा हो जाती है, ये संज्ञा, तो ये संज्ञा चीज़ें हो जाती हैं, नाउन मीन्स संज्ञा हो जाता है। अब नाउन को डिवाइड किया गया, देखिए नाउन को डिवाइड किया गया है काउंटेबल, जो मीन्स गणना किया जा सके, गणनीय संज्ञा मतलब जो काउंट नंबरिंग कर सके। अनकाउंटेबल नाउन जो गणना ना किया जाए, अगणनीय संख्या, ये आप समझ रहे होंगे। अनकाउंटेबल जिसको गिना ना सक गिना ना जा सके और काउंटेबल जिसको गिना जा सके, काउंट किया जा सके। तो पहले काउंटेबल नाउन देख लेते हैं कि काउंटेबल नाउन कौन कौन से कौन कौन सी संज्ञा होती है जो गणनीय होती है, तो इसके बारे में पहले देख लेते हैं। जैसे देखिए पहले प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन और कलेक्टिव नाउन, इसी पे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं आपके एक क्वेश्चन आपको कलेक्टिव नाउन के ऊपर दिख जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, फिर उसके बाद अनकाउंटेबल में मटेरियल नाउन आ जाएगा, द्रव्यवाचक संख्या आ जाएगा और एब्स्ट्रैक्ट नाउन आ जाएगा जो भाववाचक संज्ञा होती है। लेकिन आपको समूहवाचक संज्ञा जो है ना ये अच्छे से पढ़ लेनी है। कलेक्टिव नाउन को समूहवाचक, कॉमन नाउन को जातिवाचक और प्रॉपर नाउन को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो चलिए एक एक करके इसमें देखते हैं। पहले काउंटेबल नाउन को देखते हैं कि काउंटेबल नाउन क्या होती है। तो ये देखिए, ये काउंटेबल नाउन अच्छे से समझिए। काउंटेबल नाउन जो होती है, the noun which can be counted. जैसे देखिए कह रहा है ऐसे नाउन जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, काउंटेड कर सकते हैं, मतलब काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं नंबर में, उसको क्या बोलते हैं, उसको काउंटेबल नाउन बोलते हैं। जैसे देखिए बीना हो गया, गर्ल हो गया, क्लास हो गया, ये सब काउंटेबल तो हुए हैं ना, काउंटेबल नाउन ही है। जैसे काउंटेबल नाउन में पहले हम फर्स्ट पे पढ़ेंगे प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन क्या होती है, the noun which denote ये प्रॉपर पर्सन, प्लेस या थिंग्स, जिसको प्रॉपर डिनोट कर पाओ। जैसे बोलते हैं ना ये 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 इनका नाम ये है, इनका नाम ये है, ये मेरे पापा हैं, ये मेरे मम्मी है, तो इनको प्रॉपर क्या कर सकते हैं, प्रॉपर उनको डिनोट कर सकते हैं, दर, पर, प्रदर्शित कर सकते हैं, डिनोट कर सकते हैं। तो ये चीज़ें हो जाएंगी। जैसे देखिए प्रॉपर हो गया, क्या हो गया, डिनोट प्रॉपर पर्सन कोई हो गया, प्लेस कोई हो गया, थिंग्स हो गया, उसको एक थिंग्स। देखिए प्रॉपर पर्सन, जैसे देखिए बाय ये क्या लिखा गया है यहाँ पे, देखिए प्रॉपर पर्सन में क्या हो जाएगा, जैसे देखिए विनय, कोई विनय, कोई लड़का है, कोई अजीत है, कोई नीलू है। फिर उसके बाद प्रॉपर प्लेस, कोई स्थान हो गया, जैसे मुंबई हो गया, मुंबई एक स्थान है ना, ये उसको डिनोट तो कर सकते हैं ना, एक इनिस जैसे एक लेटर है ना मुंबई। अब देखिए इसमें जो प्लेस होता है ना, यहाँ प्रॉपर नाउन में जब प्लेस को लिखा जाता है तो जो कैपिटल लेटर लिखा जाता है ना वो कैपिटल ही लिखा जाता है। जो जो प्लेस में नेम लिखा जाता है वो पहला लेटर कैपिटल में होना चाहिए। देखिए मुंबई हो गया, कोलकाता हो गया, दिल्ली हो गया। फिर उसके बाद जैसे दिन में काउंट संडे, मंडे, ये सब क्या होते हैं, ये सब प्रॉपर प्लेस ही होते हैं। प्रॉपर थिंग्स देख लीजिए, रामायण हो गया, गीता हो गया, बाइबल हो गया, ये सब क्या आते हैं, प्रॉपर नाउन में आते हैं। नेक्स्ट में कॉमन नाउन देख लीजिए। कॉमन नाउन क्या होता है, the noun which denote common person. Common person होना चाहिए, कॉमन प्लेस होना चाहिए, कॉमन वस्तुएं होनी चाहिए। जैसे कॉमन पर्सन कौन हो गया, मैन हो गया, वोमेन हो गया। मैन वोमेन्स क्या है, ये कॉमन एक पर्सन ही है, कॉमन पर्सन है। अब जैसे कॉमन प्लेस क्या हो गया, टाउन हो गया। अब यहाँ तो एकदम ये तो नहीं शो किया जा रहा ना, टाउन का मतलब कोई एक एक टाउन तो फिक्स लिया नहीं जा रहा है नाम। स्कूल, एक स्कूल का नाम लिया जा रहा है, स्कूल में तो काफ़ी लड़के हैं ना, अब एक लड़के का अगर नाम लिया जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, वो प्रॉपर नाउन हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे कॉमन नाउन की बात कर रहा है। कॉमन नाउन में प्लेस में आ, ये देखिए शहर में सिटी जो है, सिटी कोई हो गया, जैसे टाउन हो गया, स्कूल हो गया, कोई गेम हो गया, तो ये चीज़ें हो गई। फिर कॉमन थिंग्स वस्तुएं में बुक्स, बुक हो गया, टेबल हो गया, कार हो गया, मोबाइल हो गया, ये सब थिंग्स हो गई। एक कोई मोबाइल का कोई नाम थोड़ी मैंने बताया कि ये जियो का है, सैमसंग का है, ये वीवो का है, कोई पर्टिकुलर नाम तो मैंने लिया नहीं है, बस मोबाइल बता दिया है, क्योंकि कॉमन नाउन हमने यूज करना। कॉमन कॉमन वस्तुएं यूज नहीं करते। जैसे कोई चीज़ मान लीजिए आप दो तीन लोग एक रूम में रह रहे हैं तो कोई कॉमन एक टॉवल है, एक तौलिया है, वो कॉमन चीज़ें यूज कर रहे हैं। अब तौलिया का नाम तो नहीं रखा गया ना कि उनका है, तो वो कॉमन चीज़ें हैं। इसी तरीके से बुक्स, टेबल, कार, मोबाइल, ये सब चीज़ें हो गई। अब देखिए कलेक्टिव नाउन, अभी यहाँ पे हम लोग क्या देखेंगे, कलेक्टिव कलेक्टिव नाउन तो देख ही रहे हैं। अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट हो जाती है, पहले प्रॉपर नाउन देख लिए, फिर कॉमन नाउन देख लिए, अब collective noun. Collective noun important है, अच्छे से देख लीजिए। कलेक्टिव मीन्स एक दो को मिला के कलेक्टिव, वही चीज़ बोला जाता है, समूहवाचक संज्ञा जिसको बोला जाता है collective noun. The noun which denotes a group, किसी एक ग्रुप को अगर डिनोट किया जाए, ऑफ पर्सन, मान लीजिए कोई पर्सन दो तीन चार पाँच लोग का एक ग्रुप है, उनको डिनोट किया जाए। Other creature and collection things, वैसे थिंग्स हैं। जैसे देखिए ग्रुप ऑफ पर्सन को क्या बोलेंगे, group of person, group हो, एक ढेर सारे पर्सन हो, उनका एक ग्रुप हो, तो उनको क्या बोलेंगे, कलेक्टिव नाउन बोलेंगे। जैसे ये क्रू ऑफ सेलर्स, ये क्रू ऑफ सेलर्स हो गए। फिर उसके बाद सेलर्स क्या होते हैं, जो नाव चलाते हैं। ये टीम ऑफ प्लेयर्स, एक टीम में कितने काफ़ी काफ़ी प्लेयर्स होते हैं। ये क्लास ऑफ स्टूडेंट, एक क्लास में काफ़ी स्टूडेंट होते हैं, तो ये पर्सन के ही ग्रुप है ना। ये आर्मी ऑफ सोल्जर, जो सोल्जर्स होते हैं उनमें तो काफ़ी आर्मी होते हैं, काफ़ी पर्सन होते हैं। तो ये देखिए कलेक्शन ऑफ थिंग्स, थिंग्स में देखिए ए बंच ऑफ फ्लावर, जो फूलों का गुच्छा होता है या फिर अंगूर का गुच्छा हो गया, वो क्या है, कलेक्शन ऑफ थिंग्स हो गए। ये ये लाइब्रेरी ऑफ बुक्स, लाइब्रेरी में तो काफ़ी बुक्स होती हैं ना, तो ये थिंग्स में आते हैं, कलेक्टिव नाउन्स में आते हैं। अनकाउंटेबल नाउन्स में देखिए, अनकाउंटेबल नाउन्स में जो काउंट ना किया जाए, अगणनीय संख्या जिसको हमने बोला ही था। यहाँ देखिए the noun which can not be count, जिसको नहीं गिना जा सके, जैसे गोल्ड हो गया, वाटर हो गया, वाटर को काउंट कर पाओगे नहीं, ऑयल तेल को काउंट कर पाओगे नहीं, कॉफ़ी को काउंट कर पाओगे नहीं, हॉनेस्टी मीन्स ईमानदारी को काउंट कर पाओगे नहीं कर पाओगे। तो जैसे देखिए यहाँ पे मैं ए में और बी में मैंने बताया था अनकाउंटेबल में दो आते हैं, मटेरियल नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। अब मटेरियल नाउन में देखिए the noun which denote materials, जो मटेरियल्स में वो नाउन होते हैं जिसको डिनोट किया जाता है मटेरियल्स में, जैसे कॉपर, सिल्वर, टी, कॉफ़ी, घी घी ये सब क्या है, ये अनकाउंटेबल नाउन है, अनकाउंटेबल में मटेरियल नाउन है। नेक्स्ट में देखिए एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन में देखिए जैसे you can not the noun which denote quality, condition और एक्शन। अब देखिए इसमें दी नाउन which denote, जिसको डिनोट्स किया जाए क्वालिटी को, कंडीशन को, एक्शन को, जिसको you can not see, जिसको आप देख नहीं सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, सुन नहीं सकते, लव नहीं कर सकते, लव मतलब महसूस नहीं कर सकते, एंगर, एंगर मतलब दुखी नहीं हो सकते, जॉय मज़ा मज़ा नहीं कर सकते, टच मतलब टच नहीं कर सकते। तो ये सब चीज़ें इसमें आती हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन में। जैसे देखिए विजडम हो गया, ह्यूमैनिटी हो गया, इसको महसूस कर सकते हो, ह्यूमैनिटी को नहीं कर सकते, प्राइड नहीं कर सकते, बारबेरी को नहीं कर सकते, चाइल्डहुड को, ये सब क्या नहीं कर सकते। The noun which denote quality, condition and action को सिर्फ कर सकते हो, इनको क्या नहीं सकते, देख नहीं सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, हियर सुन नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें इसमें हो जाएंगी एब्स्ट्रैक्ट नाउन में। कुछ एग्जाम्पल देखिए, सम इंपॉर्टेंट कलेक्टिव नाउन, कुछ इंपॉर्टेंट कलेक्टिव नाउन दिए गए हैं। तो जैसे देख लीजिए कलेक्टिव नाउन, कलेक्टिव नाउन क्या चीज़ें थी, मैंने बता ही दिया था कि कलेक्टिव नाउन जो होती हैं उसको ग्रुप ग्रुप ऑफ पर्सन को बोलते हैं। ग्रुप ऑफ पर्सन हो गया या फिर थिंग्स हो गई, वस्तुएं हो गई। जैसे कलेक्टिव नाउन इधर भी दिया गया है, इधर भी आप देख सकते हैं। ये क्राउड ऑफ पीपल, लोगों की भीड़, ये क्या है, कलेक्टिव नाउन के एग्जाम्पल हैं। ये शीप ऑफ ग्रेन्स, ये देखिए अनाज का गट्ठर, ये ये हीप ऑफ ये हीप ऑफ सैंड, बालू का ढेर, ये बंच ऑफ कीज, चाबियों का गुच्छा, ये गैलेक्सी ऑफ स्टार, तारों का झुंड, ये हेड ऑफ कैटल, ये इंपॉर्टेंट है, ये हेड ऑफ कैटल ऐसे दे देगा, ए दे देगा, हेड को यहाँ पे स्पेस कर देगा, ब्लैंक कर देगा, ऑफ कैटल आपको हेड यहाँ पे फिलअप करना रहेगा। फिर क्लस्टर ऑफ स्टार देखिए, एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट, छात्रों का समूह, ये क्लस्टर ऑफ स्टार्स मीन्स तारा होता ही है, तारों का झुंड। ये देखिए गैंग ऑफ रोबर्स, रोबर्स क्या होते हैं, डाकू, जो रोबर्स होते हैं छीना छपड़ी करते हैं, डाकुओं का समूह, जहाज़ों का भेड़ा। ये fleet of ships, an army of ants, ये देखिए चींटियों का झुंड, यहाँ आर्मी ऐसे यहाँ हटा देते हैं, फिर क्वेश्चन पूछेंगे। तो ये ऐसे क्वेश्चन आपको यहीं से क्वेश्चन एक क्वेश्चन जरूर आएगा। कलेक्शन ऑफ पीपल, ये देखिए यहाँ पे देख लीजिए ब्राइज ऑफ, या ये बोर्ड ऑफ, ये देखिए ट्रस्टीज, विश्वास पात्रों की मंडली, ये बोर्ड ऑफ एग्जामिनर्स, ये ब्राइड ऑफ कैवलरी, घुड़सवार सैनिकों का दल, ये ये देखिए क्या लिखा गया है, ब्रिग्स ऑफ इन्फेंट्री, पैदल सैनिकों का दल, ये यह देखिए ये बैच ऑफ पीपल्स, शिष्यों का समूह, ये असेंबली ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, प्रतिनिधियों की मंडली, ये कैरवन ऑफ पिलग्रिम्स, तीर्थयात्रियों का काफिला। तो ऐसे ये मिल जाएंगे। पैनल ऑफ जज, न्यायाधीशों का समुदाय, ये पैनल ऑफ जेरीमैन, अभिनायकों का अभि, ये देखिए समुदाय, ये पैक ऑफ फूल्स, मूर्खों का झुंड, ये देखिए पैक मीन्स क्या होता है, झुंड होता है, फूल्स मीन्स क्या होता है, मूर्ख होता है। ये पैक ऑफ निफ्स, ये देखिए जैसे ये क्या चीज़ है, ये झुंड में है लोग ना, तो ये कलेक्टिव का इसीलिए तो एग्जाम्पल है, कलेक्टिव ऑफ नाउन, एक दो से ज़्यादा लोग झुंड में हैं, तो वही चीज़ें कह जा, बोली जा रही है। यहाँ पे देखिए टीम ऑफ ऑक्सन, बैलों का झुंड हो गया। ये स्वार्म ऑफ फ्लाइज, ये भी इंपॉर्टेंट है, स्वार्म ये हटा देता है, ऐसे देगा ए फ्लाइज, ए ऑफ फ्लाइज। अब आपको स्वार्म, स्वार्म मीन्स क्या होता है, झुंड होता है, ये भी देखिएगा इंपॉर्टेंट है। ये स्वार्म ऑफ बी मतलब मधुमक्खियों के लिए भी ये झुंड यूज किया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये भी इसको यहाँ से हटाते हैं। अभी क्वेश्चन ये कराएंगे।
ये स्टड ऑफ पॉइनस, ये देखिए ये आप पढ़ सकते हैं। ये स्कूल ऑफ व्हेल्स, व्हेल मछलियों का झुंड हो गया। ये देखिए मछलियों का झुंड हो गया। ये सोल ऑफ फिशेस ये हो गया। यहाँ स्कूल है ना, स्कूल नहीं सोल हो सकता है। नेक्स्ट में पैक ऑफ एसेस, गधों का झुंड, ये देखिए ये भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट में देखिए नेक्स्ट ये हिप्स ऑफ बी, ये भी इम्पोर्टेंट है। मधुमक्खियों का छत्ता, ये हेड ऑफ डियर, हिरणों का झुंड, ये herd of swine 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 मतलब सुअरों का झुंड, ये हर्ड ऑफ कैटल पशुओं का झुंड, ये हाउल ऑफ फिशेस हवा के रुख में चलने वाली मछलियाँ। तो ये सब चीज़ें देख लीजिए अच्छे से। और देखिए हाँ ये क्वेश्चन है, अब ये क्वेश्चन आपको यहीं से एक क्वेश्चन आपका मिल जाएगा एग्जाम में। देखिए fill in the blank with suitable collective noun, suitable collective noun आपको लिखना है, जो चीज़ यहाँ पे सुटेबल है वही चीज़ आप यहाँ पे लिख पाएंगे। तो आप सुटेबल चीज़ें कैसे आप लिख पाएंगे, अगर आप अच्छे से ये देखे होंगे वीडियो को तो आप कर पाएंगे, नहीं कर पा रहे हैं तो अच्छे से देखिए और करने की कोशिश करिए, मैं आपकी हेल्प कर दे रहा हूँ। तो चलिए देखिए, जैसे आप देखिए fill in the blanks first को भरिए आप। यहाँ पे देखिए ये आपका क्या दिया गया है, ये देखिए दिया गया W O L V S, जैसे उल्फ नहीं होता वैसे दिया गया, उल्फ्स दिया गया, उसका प्लूरल नाउन दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे क्या फिलअप करेंगे, यहाँ पे आप झुंड है, वो उल्फ्स मतलब भेड़ियों का क्या है, झुंड है। तो यहाँ झुंड के लिए क्या आप भरेंगे, पैक भर दीजिए ना, पी ए सी के, यहाँ पे पैक भर देंगे, तो ऐसे ही भरेंगे। फिर उसके बाद अगर बात करेंगे सेकंड में, सेकंड में क्या भरेंगे, ये भी मध मधुमक्खी वाला है, मधुमक्खी की झुंड, झुंड के लिए क्या यूज करेंगे, मैंने बताया था स्वार्म यूज कर लीजिए, S W A R M, यहाँ पे स्वार्म लिख लीजिए, तो ये हो जाएगा। फिर थर्ड की अगर बात करेंगे तो थर्ड में क्या आप यूज करेंगे, फिश के लिए है, फिश को मैंने अभी दिखाया था जब कराया था। यहाँ पे स्कूल यूज कर लीजिए, मैंने बताया था स्कूल नहीं सोल यूज होगा, S H O A L हो गया, यहाँ फिर मछलियों का झुंड हो जाएगा। फिर यहाँ पे थीप्स चोर हैं, चोरों का झुंड के लिए क्या गैंग एक होती है, जी जी ए एन जी, ये हो गया गैंग हो गया, इसमें भर लेंगे। फिर उसके बाद फाइव नंबर में क्या कर लेंगे, फाइव नंबर में ये ये क्या हो गया, सेलर, सेलर्स मतलब नाव को चलाने वाले को सेलर्स बोलते हैं। तो क्रू, क्रू पर्सन होता है, क्रू, इसमें क्रू में वैकेंसी निकलती है ना, जो पर्सन होते हैं उसमें जहाज़ में, समुद्री जहाज़ जो चलाते हैं, क्रू पर्सन के लिए वैकेंसी निकलती है। तो ये क्रू ऑफ सेलर्स होते हैं, झुंड होती है। फिर उसके बाद अगर बात करेंगे सिक्स नंबर का, देखिए सिक्स नंबर में क्या भरेंगे आप, सिक्स नंबर पे शिप्स, शिप्स माने जहाज होता है तो फ्लीट भर लेंगे, ये fleet F L double E T fleet भर लेंगे सिक्स नंबर में। सेवन्थ नंबर में आएंगे ट्री, सेवन्थ नंबर में क्या क्लम्प भर लेंगे, C L U M P, ऐसे ही क्लम्प भर लेंगे। फिर अगर एट नंबर की बात करेंगे तो देखिए books, a library of book, यहाँ पे लाइब्रेरी भर लीजिए, L I V R A double A single R Y, library हो जाएगा। फिर वहीं पे अगर बात करेंगे कि कौन सा नंबर, नाइन्थ नंबर आप भरेंगे। नाइन्थ नंबर में क्या भरेंगे, नाइन्थ नंबर में ये प्लेयर्स, किसकी टीम पूरी होती है, ये टीम, यहाँ टीम भर लेंगे नाइन्थ नंबर में। टेंथ नंबर में क्या भरेंगे, ये देखिए पपीज, पपीज मीन्स क्या होता है, जो पिल्ले होते हैं छोटे छोटे जो पपीज होते हैं वही होता है, तो किसका होता है, यहाँ पे टेंथ नंबर में आप भरेंगे ये लीटर भरेंगे, L I double T E R litter भर लेंगे, झुंड उसको बोला जाता है। हेड भर लेंगे, देखिए यहाँ पे आ गया ये कैटल वाला आ गया, ये हेड ऑफ कैटल मतलब जानवरों का झुंड, यहाँ पे एच ई आर डी भर लेंगे, ये चीज़ हो जाएगा। फिर ऐसे ऐसे आप भर लेंगे, पूरे में भरते चले जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा अभी हम भराएंगे तो टाइम लगेगा, तो आपको बोरिंग लगेगी। काफ़ी स्टूडेंट को बोरिंग लगती है भाई पढ़ना, पढ़ना उनको बोरिंग लगती है, घूमना टहलना नहीं बोरिंग लगती है, लेकिन पढ़ना इतना बोरिंग लगता है ना, तो मुझे पढ़ाना भी बोरिंग लगता है, इसीलिए तो ये चीज़ है। लेकिन मैं मैं तो पढ़ाऊँगा यार, काफ़ी स्टूडेंट अच्छे पढ़ने वाले भी हैं। तो चलिए जो स्किप ना कर रहे हैं वो देखिए, फोर्टीन नंबर देखिए, यहाँ पे फोर्टीन नंबर में स्टिक्स, स्टिक्स माने छड़ी होती है, यहाँ पे बंडल आप भर सकते हैं। चौदह नंबर में क्या भरेंगे, B U N D L E bundle भर सकते हैं। फिर उसके बाद पंद्रह नंबर में क्या भरेंगे, पंद्रह नंबर ये आप सोल्जर, सोल्जर मतलब रेजिमेंट भर सकते हैं, आर एक ही रेजिमेंट में क्या रहेंगे, ये सोल्जर रहते हैं, सोल्जर्स मीन्स अधिक सारे सोल्जर्स, बैंड यहाँ पे भर लेंगे। आएंगे आप सोलह नंबर में आपका क्या भरा जाएगा, म्यूजिशियन जो दिखाते हैं, म्यूजि म्यूजिशियन जो दिखाते हैं, तो वो बैंड, एक पूरी पार्टी बैंड की होती है, तो यहाँ बी ए एन डी भर लेंगे। ऐसे ऐसे आप भरते चले जाएंगे। आप और चीज़ें आप देख सकते हैं। सेवनटीन नंबर में क्या भरेंगे, यहाँ पे बकेट भर लेंगे, और एट्टी नंबर में एफ एल ओ सी के भर लेंगे, एफ एल ओ सी के भर लेंगे। अट्ठारह नंबर में भर लेंगे फ्लॉक्स भर लेंगे। फिर उसके बाद अगर नाइनटीन नंबर में क्या भरेंगे, यहाँ पे ए, किसका झुंड है, हाथियों का, तो एच ई आर डी भर लेंगे। किसमें, उन्नीस नंबर में एच ई आर डी भर लेंगे। फिर अगर बात करेंगे कि बीस नंबर में, बीस नंबर में आप क्या भरेंगे, यहाँ सिगरेट का पैकेट यहाँ भर लेंगे, P A C K P A C K E T packet भर लेंगे। इक्कीस नंबर में अगर बात किया जाए बंच भर लेंगे, ग्रेप्स के अंगूर के गुच्छे, यहाँ बंच भर लेंगे, B U N C H भर लेंगे, टफ भर लेंगे। यहाँ पे बाईस नंबर में क्या भर लेंगे, बाईस नंबर में T U F T tuft भर लेंगे। उसी प्रकार तेईस नंबर में डायरेक्टर, ये board of director, B O A R D board. ऐसे ऐसे आप सभी चीज़ें कर लेंगे अच्छे से और सभी चीज़ें समझ। Question आपको ये दिखा दूं तो आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे नहीं, कमेंट बॉक्स में आप सभी कमेंट करके बताएंगे और सभी लोग रिप्लाई ज़रूर करिए। कोई कोई भी वीडियो अगर आप मेरी पुरानी ओल्ड वीडियो, आप पुरानी वीडियो देख रहे हैं प्लेलिस्ट में जाके ना, उसमें जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसका रिप्लाई ज़रूर किया करिए। काफ़ी स्टूडेंट डाउनलोड करके देख ले रहे हैं वीडियो, कहते हैं कमेंट इसीलिए नहीं कर पाते हैं, तो डाउनलोड करने की कभी भी कोशिश मत करिए, क्योंकि डाउनलोड ना ही करिए मेरे चैनल पे। अगर डाउनलोड करके देखना है तो आप अदर चैनल फॉलो कर लीजिए, क्योंकि अगर डाउनलोड करेंगे व्यूज नहीं आएगा, चैनल प्रॉब्लम में जाती है। चैनल के देखिए चैनल इतने मेहनत से किया गया है, तो आप इतने चैनल पे इतनी अच्छी अच्छी वीडियो कराई जा रही है, मेहनत किया जा रहा है। तो अभी देखिए, अभी आप यहाँ तक वीडियो देखे होंगे ना, कुछ स्टूडेंट इतने मतलब उनको क्या बोला जाए, उतनी जितनी गंदी चीज़ें बोली जाए कोई चीज़ उनको मतलब उतना भी बेकार है। अभी तक वो वीडियो लाइक नहीं किए होंगे और यहाँ तक पहुँच गए होंगे और डेली वीडियो चैनल पे देख भी रहे होंगे, उनको लाइक भी नहीं करना, कुछ भी नहीं करना, टोटल मतलब वो कहते नहीं है, बट उनका काम हो जाए बस, काम ख़त्म है। तो ऐसे स्टूडेंट मेरे चैनल पे प्लीज़ आप लोग दूसरे चैनल पे तैयारी करिए। अगर वीडियो को लाइक नहीं करना है, शेयर नहीं करना है, जो स्टूडेंट को समझ में चीज़ें आ रही हैं अदर स्टूडेंट के पास भेज नहीं रहे हैं, चैनल ग्रो नहीं करेगा तो और स्टूडेंट आएंगे नहीं, व्यूज आएगा नहीं, तो मैं फालतू में एक स्टूडेंट के लिए तैयारी कराऊंगा क्या? इतना मेहनत मैं एक स्टूडेंट के लिए करूंगा क्या कि physics, chemistry, biology, nursing aptitude, G K, English सिर्फ एक स्टूडेंट के लिए कराऊंगा? कभी नहीं, क्योंकि फ्री में मैं हंड्रेड परसेंट सभी चीज़ें इस साल तो फ्री में करा ही रहा हूँ। पिछले साल भी फ्री में कराया था, इसके पहले मैं कहीं पे पेड पे कराया था, तो लेकिन इस बार तो फ्री में करा रहा हूँ अभी ना। अभी मेरा एप्लीकेशन बना नहीं है, अगर एप्लीकेशन बना होता ना तो मेरा भी फीस लगभग दो हज़ार होती, दो हज़ार से नीचे मैं फ़ीस रखता भी नहीं। लेकिन इस बार मेरा एप्लीकेशन बन नहीं पाया क्योंकि अभी मेरा एंट्रेंस एग्ज़ाम चल ही रहा, तो मैं इतना बिजी हूँ कि अभी मैं इधर उधर कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि सिलेक्शन होने के बाद ही एप्लीकेशन बनवाएंगे, फिर ऑनलाइन लाइव क्लासेस सब कुछ एकदम पूरी टीम वर्क करेगी। लेकिन अभी मैं अकेला हूँ, तो चलिए जो भी है आप वीडियो को लाइक किया करिए, बस इतना ही आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। वीडियो को आपको अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी। तो जैसे ये देखिए Question है ग्रुप ऑफ, ये देखिए W O L B E S wolves is called, उसको क्या बोलेंगे। अब यहाँ पे क्या चीज़ें भरोगे आप, इसके ग्रुप को, भेड़ियों के ग्रुप को क्या बोला जाता है? हेड बोलोगे, पैक बोलोगे, स्कूल बोलोगे या प्राइड बोलोगे? ये कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके इस Question का जवाब आपको देना।